हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। तो कक्षा 10 विज्ञान विषय के Question Bank Solution की सीरीज में आज हम अध्याय 5 Jaiv Prakram के Question Bank के जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं उन सभी प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। हमने Question Bank के अनुसार चैप्टर 1 से लेकर 4 तक सभी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि बोमेन संपुट निम्नलिखित में से किस तंत्र का भाग है? तो बोमेन संपुट आपके उत्सर्जन तंत्र का भाग होता है। कौन से तंत्र का? उत्सर्जन तंत्र का भाग होता है। दूसरा है, जठर रस में कौन सा अम्ल पाया जाता है? कौन सा अम्ल होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तीसरा, मानव में भोजन को काटने व चीरने फाड़ने के लिए उपयोगी दांत कौन से होते हैं? मानव में भोजन को काटने और चीरने फाड़ने के लिए जो उपयोगी दांत होते हैं वो होते हैं कर्तनक और रदनक। कौन से होते हैं? कृतंक और रदनक। चौथा है, प्रोस्टेट ग्रंथि संबंधित है। प्रोस्टेट ग्रंथि संबंधित है, किससे संबंधित है? नर जनन तंत्र से संबंधित है। पांचवा, हीमोग्लोबिन रुधिर में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन रुधिर में पाया जाता है तो लाल रुधिर कणिका में। किसमें पाया जाता है? लाल रुधिर कणिका में। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 6, श्वसन में ग्लूकोज पायरुवेट में विखंडित हो जाता है। श्वसन की प्रक्रिया में ग्लूकोज का पायरुवेट में विखंडन कहां पर होता है? कोशिका द्रव्य में होता है। आगे सातवां, पायरुवेट के विखंडन से वायवीय श्वसन से कार्बन डाइऑक्साइड, जल व ऊर्जा बनती है, यह क्रिया होती है। पायरुवेट के विखंडन से वायवीय श्वसन की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड, आपका जल और ऊर्जा बनती है। ये क्रिया कहां पर होती है? ये क्रिया होती है माइटोकॉन्ड्रिया में। आठवां, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए आवश्यक नहीं है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए इनमें से ऐसी कौन सी चीज है जो आवश्यक नहीं है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए ऑक्सीजन आवश्यक नहीं है। नौवां, उत्सर्जन तंत्र की इकाई क्या है? तो उत्सर्जन तंत्र की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो होती है नेफ्रॉन। क्या होती है? नेफ्रॉन या वक्राणु। दसवां है, मानव में श्वसन तंत्र की क्रियात्मक इकाई कौन सी है? मानव में श्वसन तंत्र की जो सबसे क्रियात्मक इकाई होती है वो होती है वायु कूपिकाएं।
ग्यारहवा, पत्तियों का हरा रंग किस वर्णक के कारण होता है? किसकी वजह से होता है पत्तियों का हरा रंग? तो क्लोरोफिल यानी कि हरित लवक अथवा पर्णहरित के कारण पत्तियों का रंग कैसा होता है? हरा होता है। बारहवा, सामान्य वयस्क का रक्तदाब कितना होता है? तो कितना होता है? 80 से लेकर 120 एम एम एच जी यानी मिलीमीटर, सॉरी मिलीग्राम एच जी यानी कि पारा मरकरी। इकाई क्या है? इकाई आपकी है एम एम, ठीक है, एम एम एच जी, ये आपको इकाई याद रखनी है। तो सामान्य व्यक्ति का जो रक्तदाब होता है वो 80 से लेकर 120, ठीक है, एम एम एच जी के बीच में होता है। आगे प्रश्न संख्या अगला है आपका, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। हमें क्या करनी है? रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पहली खाली जगह है कि अमीबा में पाचन खाली जगह में होता है। तो अमीबा के अंदर जो पाचन होता है वो खाद्यधानी में होता है। कहां पर होता है? खाद्यधानी में। अमीबा में पाचन कहां पर होता है? खाद्यधानी में होता है। दूसरा, श्वसन में सामान्यतः जंतु वायु को खाली जगह और खाली जगह क्रिया करते हैं। श्वसन में सामान्यतः जंतु वायु को निःश्वसन और उच्च श्वसन की क्रिया करते हैं। वायु की कौन सी क्रिया? एक तो निःश्वसन और दूसरी उच्च श्वसन, निःश्वसन और उच्च वचन। आगे तीसरा, सिराओं में रुधिर को एक ही दिशा में प्रवाहित करने के लिए खाली जगह होते हैं। सिराओं में रुधिर को एक ही डायरेक्शन में प्रवाहित करने के लिए क्या पाए जाते हैं? वाल्व पाए जाते हैं। चौथा, जैव उत्प्रेरक खाली जगह कहलाते हैं। तो जैव उत्प्रेरक क्या कहलाते हैं? जैव उत्प्रेरक एंजाइम कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? एंजाइम। पांचवा, बसंत में जड़ और तने के उत्तक में संचित शर्करा का स्थानांतरण खाली जगह में होता है। किसमें होता है? कलिकाओं में। ठीक है, बसंत ऋतु में जड़ और तनों में मौजूद जो उत्तक है, उन उत्तकों के अंदर मौजूद जो शर्करा होती है उसका स्थानांतरण कहाँ होता है? कलिकाओं में होता है। छठी खाली जगह, आमाशय के आंतरिक स्तर की अम्ल से रक्षा कौन करता है? कौन करता है? श्लेष्मा। ठीक है, आमाशय की जो आंतरिक भित्ति होती है उसकी अम्ल से सुरक्षा कौन करता है? श्लेष्मा करता है। आगे खाली जगह नंबर सात, रक्तदाब को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? रक्तदाब मापी का। इसका उपयोग किया जाता है? रक्तदाब मापी का उपयोग किया जाता है। और इसी का दूसरा नाम क्या होता है? इसी का दूसरा नाम होता है आपके स्पेगमो स्पेगमो मैनोमीटर स्पेगमो मैनोमीटर ठीक है, स्पेगो स्पेगमो मैनोमीटर आठवां, रंध्र के खुलने और बंद होने की क्रियाविधि को कौन नियंत्रित करता है? तो द्वार कोशिकाएँ। कौन नियंत्रित करती है? द्वार कोशिका क्या करती है? द्वार कोशिकाएँ नियंत्रित करती है। नौवां, मानव आहार नाल में भोजन में मिलने वाला प्रथम एंजाइम कौन सा होता है? कौन सा होता है? एमिलेज एंजाइम, जो लार के माध्यम से मिलता है। दसवां, कोशिका स्तर पर ऊर्जा का संग्रहण स्रोत खाली जगह अणु है। कौन सा अणु है? एटीपी। ठीक है। ग्यारहवा, बिंबाणु का जीवन काल कितने दिनों का होता है? लगभग बारह दिनों का। बारहवा, लाल रुधिर कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? लगभग 120 दिन का होता है। ठीक है, तो ये थे आपके रिक्त स्थान वाले प्रश्न। आगे बात करें लघु उत्तरात्मक प्रश्न। पहला प्रश्न है, शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है और इसका मुख्य कार्य क्या है? तो शरीर में पाई जाने वाली जो सबसे बड़ी ग्रंथि है वो है आपकी यकृत ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि है? यकृत ग्रंथि। ठीक, इसका मुख्य कार्य क्या है? तो इसका अगर मैं मुख्य कार्य की बात करूं तो इसका मुख्य कार्य पहला है पीत रस का स्राव करना। पीत रस का स्राव करना, स्राव करना। ठीक है, दूसरा इसका मुख्य कार्य है यूरिया का निर्माण करना। क्या काम है? यूरिया का निर्माण करना। तीसरा इसका मुख्य कार्य है पुरानी रक्त कोशिकाओं को नष्ट करना। पुरानी रक्त कोशिकाओं को, पुरानी रक्त कोशिकाओं को क्या करना? पुरानी रक्त कोशिकाओं को नष्ट करना। ठीक है, और जो आपके शरीर के अंदर जो विषाक्त पदार्थ होते हैं, जहरीले पदार्थ होते हैं, उनको क्या करना? उनको नष्ट करना। तो चौथा आप लिख सकते हैं कि जहर को नष्ट करना। शरीर के अंदर जो विषाक्त पदार्थ होते हैं उनको नष्ट करना, जहर को नष्ट करना, ये यकृत के प्रमुख कार्य है। अगला है दूसरा, एपिग्लोटिस का मुख्य कार्य क्या है? एपिग्लोटिस जिसे घाटी ढक्कन भी कहा जाता है, इसका मुख्य कार्य क्या होता है? तो इसका मुख्य कार्य होता है भोजन को श्वास नली में जाने से रोकना। इसका मुख्य कार्य क्या होता है? इसका मुख्य कार्य होता है भोजन को श्वास नली में जाने से रोकना। भोजन को श्वास नली में जाने से रोकना। ठीक है, भोजन को श्वास नली में जाने से रोकना इसका मुख्य कार्य है। तीसरा प्रश्न है, पचित भोजन से पानी और खनिज लवणों का अवशोषण कहाँ होता है? तो कहाँ पर होता है? बड़ी आंत के अंदर आपके पचे हुए भोजन से अतिरिक्त पानी और खनिज लवणों का अवशोषण होता है और बाकी जो पाचक पदार्थ होते हैं उनका अवशोषण होता है छोटी आंत में। ठीक है, प्रश्न संख्या चार, अचानक किसी क्रिया के होने से मांसपेशियों में क्रैम्प होने का क्या कारण है? अचानक किसी क्रिया के होने से मांसपेशियों में क्रैम्प होने का मुख्य कारण क्या है? तो देखिए इसके उत्तर को हम जानते हैं, इसका उत्तर क्या होगा। तो अचानक शारीरिक गतिविधि के दौरान, अचानक किसी भी शारीरिक गतिविधि के दौरान हमारी मांसपेशियों की कोशिकाओं में ऑक्सीजन की क्या हो जाती है? कमी हो जाती है, जो पाइरुवेट के लैक्टिक एसिड यानी लैक्टिक अम्ल में टूटने का मार्ग है, जो पाइरुवेट के लैक्टिक अम्ल में टूटने का मार्ग है, जो शरीर के अंदर क्या करता है? ऐंठन पैदा करता है। जब भी हम कोई अचानक शारीरिक गतिविधि करते हैं तो हमारी मांसपेशी की कोशिकाओं में क्या होती है? ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, है ना। और ऑक्सीजन की कमी में जब ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, यानी कौन सा श्वसन होगा वहां पर? अवायवीय श्वसन। तो वहां पर जब पाइरुवेट का विखंडन किसमें होता है? लैक्टिक अम्ल में। तो लैक्टिक अम्ल में विखंडन होने की वजह से शरीर में क्या होती है? शरीर के अंदर ऐंठन पैदा हो जाती है। ठीक है, आगे बात करें, अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या पांच कि दीर्घ रोम क्या है और इसका कार्य क्या है। तो दीर्घ रोम होते क्या है? तो क्षुद्रांत यानी हमारी जो छोटी आंत है उसकी आंतरिक भित्ति पर हजारों अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं पाई जाती है, जिन्हें दीर्घ रोम अथवा रसांकुर कहा जाता है। जिन्हें क्या कहते हैं? दीर्घ रोम अथवा रसांकुर। अब इसका कार्य क्या है? तो दीर्घ रोम क्षुद्रांत यानी छोटी आंत के अंदर पाए जाते हैं। ये काम क्या करते हैं? तो ये पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु सतही क्षेत्रफल को क्या कर देते हैं? बढ़ा देते हैं। प्रत्येक दीर्घ रोम में सूक्ष्म रुधिर वाहिकाओं का क्या होता है? जाल फैला होता है और दीर्घ रोम की सतह से पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है और यह रुधिर वाहिकाओं के अंदर चला जाता है। तो दीर्घ रोम का मुख्य कार्य क्या है? पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए सतही क्षेत्रफल में वृद्धि करना। ये क्या काम है? ये दीर्घ रोम का मुख्य कार्य है, ताकि पचे हुए भोजन का अवशोषण आसानी से हो जाए। और दीर्घ रोम के अंदर सूक्ष्म वाहिकाओं का, सूक्ष्म रुधिर वाहिकाओं का जाल होता है, जिसकी मदद से जो पचा हुआ भोजन है, जिसका दीर्घ रोम की सतह पर अवशोषण होता है, वो फिर इन रुधिर वाहिकाओं के अंदर चला जाता है और वहां से फिर शरीर के अलग-अलग भागों के अंदर उसे पहुंचा दिया जाता है। ठीक है।
आगे बात करें प्रश्न संख्या छह, विभिन्न स्तरों पर, विभिन्न स्तरों पर आपके भोजन, पचित रस और अवशिष्ट की गति को नियंत्रित करने वाली पेशियों को क्या कहते हैं? तो उन पेशियों को कहते हैं संवरणी पेशियाँ। कौन सी पेशियाँ कहते हैं? संवरणी पेशियाँ, जो भोजन, आपके पाचित भोजन और रस और अवशिष्ट की गति को क्या करती है? नियंत्रित करती है। छोटी आंत इस अंग द्वारा भोजन का सर्वाधिक पाचन और अवशोषण होता है। छोटी आंत के अंदर इसी अंग के द्वारा भोजन का सर्वाधिक क्या होता है? भोजन का सर्वाधिक पाचन और अवशोषण होता है। तो हम कह सकते हैं कि अलग-अलग स्तरों पर भोजन, पाचित रस और अवशिष्ट की गति को नियंत्रित करने वाली जो पेशियाँ होती है वो होती है संवरणी पेशियाँ। आगे प्रश्न संख्या सात, पादप में रंध्र के क्या कार्य है और रंध्र के खुलने और बंद होने की क्रियाविधि का चित्र बनाइए। तो देखो रंध्र का मुख्य कार्य है वाष्प उत्सर्जन। तो वाष्प उत्सर्जन के दौरान जल वाष्प भी रंध्रों द्वारा ही क्या होती है? बाहर निकलती है। ठीक है, रंध्रों के माध्यम से ही वाष्प उत्सर्जन की क्रिया के दौरान जल है वो वाष्प के रूप में क्या होता है? बाहर निकलता है। और दूसरा काम है रंध्रों का गैसों का आदान प्रदान करना। तो प्रकाश संश्लेषण और श्वसन की क्रिया के दौरान वातावरण से गैसों का जो विनिमय होता है वो रंध्रों के माध्यम से ही होता है। तो ये रंध्रों के मुख्य कार्य है। ये आपके सामने चित्र दिया हुआ है, जिसमें पहला चित्र है खुले रंध्र का और दूसरा चित्र है बंद रंध्र का। आपको भाग बताने हैं, जैसे ये हरित लवक है, ये रंध्र छिद्र है यहाँ पर बीच के अंदर, और ये क्या है? द्वार कोशिका है जो रंध्रों के खुलने और बंद होने की क्रिया को क्या करती है? नियंत्रित करती है। ठीक, आगे बात करें प्रश्न संख्या आठ की, कृत्रिम अपोहन या जिसे हम डायलिसिस भी कहते हैं उसके बारे में समझाना है। तो कई बार क्या होता है, विपरीत परिस्थितियों के कारण हमारे जो गुर्दे हैं यानी जो वक्रक है, किडनी है, वो अपना कार्य ठीक प्रकार से नहीं करते हैं और शरीर में बनने वाला यूरिया और अन्य उत्सर्जी पदार्थों को ये रक्त से छानने में क्या हो जाते हैं, असमर्थ होते हैं। यानी सीधी सी बात है, जब हमारे गुर्दे यानी वक्रक यानी किडनी सही से काम नहीं करेगी तो शरीर में बनने वाले जो अपशिष्ट पदार्थ है, यूरिया और दूसरे जो उत्सर्जी पदार्थ हैं, वो रक्त से छानकर आसानी से अलग नहीं होंगे, जिसके कारण रक्त में फिर ये विषैले पदार्थ क्या होते हैं, बहने लगते हैं या बढ़ने लगते हैं। तब डायलिसिस यंत्र यानी अपोहन विधि का प्रयोग करके रक्त को क्या किया जाता है, कृत्रिम तरीके से साफ किया जाता है। और इस यंत्र में रक्त सेलोफोन झिल्ली की बनी नलिकाओं के अंदर बहता है। तो डायलिसिस क्या है? डायलिसिस एक प्रकार की कृत्रिम प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हमारे शरीर से, हमारे शरीर में मौजूद जो रक्त है उसमें मौजूद अपशिष्ट पदार्थों को छानकर अलग किया जाता है। हमारे रक्त में मौजूद अपशिष्ट पदार्थों को छानकर अलग करने के लिए जिस कृत्रिम विधि का उपयोग किया जाता है उसे कहते हैं कृत्रिम अपोहन या डायलिसिस विधि। आगे बात करें प्रश्न संख्या नौ की। दिया हुआ है कि पर्ण के अनुप्रस्थ काट का नामांकित चित्र बनाइए। एक पत्ती के अनुप्रस्थ काट का आपको नामांकित चित्र बनाना है। तो ये आपके सामने एक पत्ती दी हुई है जिसके अलग अलग भाग है। देखो यहाँ पर जाइलम भाग है, फिर ये फ्लोएम है, ये पूरा संवहन बंडल है, फिर ये मध्य सिरा है, फिर ये पर्ण पटल है और ये सिरा है। ठीक है, ये अलग अलग इसके भाग है जो आपको चित्र बना के बताने हैं। अगला प्रश्न है, आहार नाल में भोजन का पूर्णतः पाचन और अवशोषण कहां पर होता है? आप सबको पता है छोटी आंत यानी क्षुद्रांत में। ग्यारहवा, शरीर में सर्वप्रथम भोजन के किस घटक का पाचन होता है? तो शरीर में सबसे पहले जो पाचन होता है वो होता है आपके कार्बोहाइड्रेट का। कहां पर? मुख गुहा के अंदर ही कार्बोहाइड्रेट के पाचन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। बारहवा, प्रोटीन और वसा के पाचन के पाचक एंजाइमों के नाम बताने हैं। तो प्रोटीन जो पाचक एंजाइम है उनके नाम है पेप्सिन, रेनिन, ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन। ये जो एंजाइम्स है वो प्रोटीन के पाचन के लिए जिम्मेदार है। वही जो लाइपेज एंजाइम है वो अधिकांश जीवित जीवों में किसका पाचन करता है? वसा का पाचन करता है। तो प्रोटीन का पाचन करने वाले चार एंजाइम है, पेप्सिन, रेनिन, ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन। वही वसा का पाचन के लिए जो प्रमुख एंजाइम है वो है आपका लाइपेज एंजाइम। आगे बात करें प्रश्न संख्या तेरह, भोजन के पाचन में लार की क्या भूमिका है? भोजन के पाचन में लार की भूमिका क्या होती है? तो मुंह में स्थित लार ग्रंथियों से लार निकलकर चबाए हुए भोजन में मिलकर इसे चिकना और कैसा बना देती है? लस लसा बना देती है, जिससे ये भोजन नली में आसानी से क्या हो सकता है? फिसल सकता है यानी गति कर सकता है। और इससे भी महत्वपूर्ण यह है कि लार में उपस्थित जो एंजाइम एमाइलेज होता है वो मंड के जटिल अणुओं को शर्करा में क्या कर देता है? खंडित कर देता है, जो मंड की अपेक्षा काफी सरल अणु होते हैं। इस तरह हम कह सकते हैं कि जो लार है वो भोजन के पाचन में अहम भूमिका निभाती है, क्योंकि जो लारीय एमाइलेज एंजाइम होता है वो आपकी मुंह के अंदर ही मंड के जटिल अणुओं को, ठीक है, मंड के जटिल अणुओं को सरल शर्करा के अणुओं में क्या कर देता है? विखंडित कर देता है, जिससे आगे भोजन के पाचन में क्या होती है? आसानी होती है।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी से क्या परिणाम हो सकते हैं? आप सब जानते हैं कि यदि हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाएगी तो शरीर के विभिन्न भागों में ऑक्सीजन की मात्रा आवश्यक रूप से नहीं पहुंच सकेगी। इसकी वजह से भोजन का जो ऑक्सीकरण है वो पूर्ण रूप से नहीं हो सकेगा और ऊर्जा का उत्पादन भी क्या होगा, कम होगा। इससे हमारे शरीर में क्या होगी, कमजोरी बढ़ेगी। और हीमोग्लोबिन की कमी की स्थिति को ही हम क्या कहते हैं, रक्त अल्पता यानी कि एनीमिया के नाम से भी जानते हैं। हीमोग्लोबिन की कमी से हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है, जिसे हम एनीमिया रोग अथवा रक्त अल्पता के नाम से जानते हैं। ठीक है, आगे बात करें तो अगला प्रश्न आपका देखो, प्रश्न संख्या पंद्रह, ये आपके सामने दिया हुआ है कि सुमेलित कीजिए। क्या करना है आपको, सुमेलित करना है। कार्बोहाइड्रेट और पाचन के उत्पाद। तो जब कार्बोहाइड्रेट का क्या होता है, पाचन होता है तो उत्पाद क्या बनता है, ग्लूकोज। जब प्रोटीन का पाचन होता है तो उत्पाद क्या बनता है, अमीनो अम्ल। और जब वसा का पाचन होता है तो उत्पाद क्या बनता है, वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल। ठीक है, तो इस तरह हमने आज की इस क्लास में महत्वपूर्ण अबसद वाले प्रश्न आपके, फिर महत्वपूर्ण रिक्त स्थान वाले प्रश्न और आपके लघु उत्तरात्मक, ठीक है, लघु उत्तरात्मक प्रश्नों को हमने डिस्कस किया है। उम्मीद करता हूं आज हमने जितने भी प्रश्न डिस्कस किए हैं उन सभी के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो इसकी अगली क्लास में यानी पार्ट टू के अंदर इस चैप्टर के हम जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दिए गए हैं उनको सॉल्व करना सीखेंगे। तो आप सबको क्लास देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं पार्ट टू में इसके दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के साथ में। तब तक के लिए आप सबको गुड नाइट।